तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं एक ऐसे बुक का रिव्यू करने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। अगर आप मार्केट में देखोगे तो हर अलग-अलग पीएससी या PSU हो गया, हर अलग-अलग स्टेट के लिए आपको अलग-अलग बुक लेने पड़ते हैं, लेकिन कहीं भी आपको हर एक का जो ईयर पेपर है ना, जो पीछे आ चुकी है ऑलरेडी, उसका सॉल्यूशन जस्ट एक बुक में, और वो भी सारे स्टेट का। तो ये बुक देखिए, ये निकाला गया है आपका यूथ कंपटीशन टाइम्स के तरफ से, और ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा किनके लिए, जो पीएससी और PSU असिस्टेंट इंजीनियर के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो इसमें आपका टोटल 22,190 क्वेश्चंस यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, और ये प्लस लिखा हुआ है, इससे ज़्यादा ही है, बट 22,190 क्वेश्चंस किस तरीके से वो मैं आपको समझाऊंगा इसका मतलब। अब आगे देख लीजिए, प्रीवियस ईयर सॉल्व क्वेश्चन, मतलब जो भी पीएससी या PSU अलग-अलग स्टेट का होता है वो सारे उनके जो प्रीवियस ईयर्स है ना, वो सारा इसमें सॉल्व किया हुआ आपको मिलेगा। और ये पूरा बुक आपको इंग्लिश मीडियम, मतलब इंग्लिश में ये लिखा गया है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा बुक है। तो अगर आप UPPSC, State PSC AE या PSU या ईएससी या बहुत सारे यहाँ पे एग्जाम है, जैसे हरियाणा पीएससी हो गया, मैं आपको सारा बताऊंगा, उन सारे के लिए ये बुक अभी नंबर 1 पे ट्रेंडिंग पे चल रहा है। ये वॉल्यूम 1 है, वॉल्यूम 2 एक वीक के अंदर में आ जाने वाला है। तो फिलहाल इसको लेके आप काम चलाइए, वो भी आ जाएगा तो उस पर भी मैं वीडियो बना के आप लोग को बता दूंगा, ठीक है। एज पर रिवाइज्ड आंसर की, अब एज पर रिवाइज्ड आंसर की क्या है कि देखिए, जब एग्जाम आप लोग की स्टार्ट होती है ना, उसका आंसर की निकलता है, उसके बाद आप लोग क्लेम करते हो कि नहीं सर ये गलत है, आप लोग अपना आंसर की वहां पे सबमिट करते हो। तो फिर देखा जाता है कि हाँ, अगर वो सच में आप लोग का क्रॉस कनेक्शन वाला आंसर जो है वो सही है तो उसको रिवाइज किया जाता है। तो रिवाइज करने के बाद जो फाइनल आंसर लिया जाता है ना, वो चीज इसके अंदर मिलेगा आपको। तो चलिए इस बुक के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले तो देखिए, ये बुक बहुत ही मोटा है, यानी बहुत कुछ इसके अंदर में कवर किया गया है। और अभी के टाइम में सबसे बेस्ट बुक है ये आपके पीएससी और PSU को तैयार करने के लिए, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन स्टॉक है ये इतना ज़्यादा है कि उससे बाहर आपको आएगा मुझे नहीं लगता, ठीक है। चैप्टर वाइज सॉल्यूशन आपको यहाँ पे मिलने वाला है, तो चलिए देख लेते हैं। और ये वॉल्यूम 1 है आपका, ठीक है। तो ये देख लीजिए, ये अभी इस बुक का यहाँ पे आप प्रिंटिंग आपका देखोगे तो 695 है, लेकिन सबसे बेस्ट जगह आपको ये मिल जाएगा अमेजन पे 419 या समथिंग में। मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दिया है, आप जाके वहां से आराम से इसको परचेस कर लो। सबसे ज्यादा डिस्काउंट पे आपको वहां से मिल जाएगा अमेजन से, ठीक है। तो डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप चले जाना। तो चलिए अब देख लेते हैं वॉल्यूम 2 का भी यहाँ पे इन्होंने पोस्टर डाल दिया है जो आ जाएगा एक वीक के अंदर में। अब बात करते हैं, देखिए वॉल्यूम 1 में क्या है और वॉल्यूम 2 में क्या है। तो वॉल्यूम 1 में अगर आप देखोगे यहाँ पे तो building materials, geotechnical engineering and foundation engineering, engineering mechanics, strength of material, structure analysis, reinforced concrete technology, design of steel structure, BMC हो गया, कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट हो गया, estimating costing and valuation of building, ये सारा आपको इसी बुक में मिलेगा, यानी कि वॉल्यूम वन में मिलेगा। वॉल्यूम टू में ये सब सारा चीज रखा गया है जो आपको कुछ दिन बाद मिल जाने वाला है, जैसे सर्वेइंग एंड इंजीनियरिंग जियोलॉजी हो गया, fluid mechanics, hydraulics machines and hydro power engineering, engineering hydrology, irrigation हो गया, वाटर रिसोर्स हो गया, environmental engineering, highway, railway, airport, harbour and tunnel, ये आपको वॉल्यूम टू में मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग इंडेक्स को यहाँ देख लेते हैं। तो सबसे पहला आपको सिलेबस मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखोगे तो UPPSC का जो इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन होती है ना, उसका जो सर्विसेज है, plan of pattern, examination pattern क्या है, वो सारा आपको यहाँ पे मिल जाएगा पढ़ने को। सबसे पहला तो सिलेबस आप जान लीजिए क्या क्या चीज़ है। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने इंडेक्स दिया हुआ है, ठीक है, एनालिसिस पेपर चार्ट जिसको बोलते हैं। देखिए दिया हुआ है कि इसमें कौन सा कौन सा आपको पूरा कवर करने को मिलेगा। जैसे UPPSC एग्जाम जो होता है ना, उसका आप देख लीजिए 2020 का जो था पेपर उसको यहाँ पे डाला गया है। UPPSC ESE 2019 का डाला हुआ है, 2018, 2017, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन को यहाँ पे कवर किया गया है। उसके बाद बात करते हैं उत्तर प्रदेश पीएससी का। इसका भी जितने ही पेपर है ना, ये सारा देखिए 2013, 2011, 2008, 7, 4, 3, ये सारा ईयर का क्वेश्चन पेपर जो है आपको इसमें सॉल्व किया हुआ मिल जाएगा। जैसे आप देखोगे अगर यहाँ पे UPPSC ESE का 2020 का 150 क्वेश्चन टोटल इसमें आपको सॉल्व मिलता है। ऐसे पेपर वाइज सारा सॉल्यूशन है। उसके बाद आता है यहाँ पे उत्तर प्रदेश जल निगम का, उसके बाद UPPCL, UPRVUNL assistant engineer का, उसके बाद उत्तराखंड का दिया हुआ है, उत्तराखंड का पेपर वन पेपर टू दोनों ही डाला हुआ है यहाँ पे। इन सारे पेपर का सॉल्यूशन आपको इसमें मिलेगा। उसके बाद UGVNL, PTCUL Uttarakhand, उसके बाद आप देखोगे तो यहाँ पे आसाम पीएससी हो गया, उसके बाद एपीपीएससी हो गया, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश पीएससी का हो गया, भेल का हो गया, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन हो गया, उसके बाद छत्तीसगढ़ हो गया, Coal India Limited, Chandigarh SD, DMRC, LMRC assistant manager का, डीएसएसबी का पेपर यहाँ पे है। उसके बाद गुजरात पब्लिक सर्विस कमीशन हो गया, Goa PSC, Haryana PSC, Himachal Pradesh PSC, ISRO scientist का जो पेपर आता है वो सारा इसमें सॉल्यूशन किया हुआ है। झारखंड पीएससी का हो गया, इरकॉन का है, जम्मू एंड कश्मीर, केरला पीएससी, कर्नाटका है, महाराष्ट्र है, Madhya Pradesh, Manipur, Mizoram, Nagaland, NPCC, Orissa public service commission, Punjab PSC, Rajasthan public service commission, RRB SSC, SGVNL, Sikkim का हो गया PSC, Tamil Nadu PSC, Telangana, Vizag, West Bengal, ठीक है। तो इतने सारे स्टेट का पीएससी का जो भी पेपर है ना, वो सारा आपको इसमें सॉल्यूशन मिलता है। यही इस बुक को सबसे थोड़ा खास बनाती है, क्योंकि ये चीज़ अभी तक किसी में भी अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे देखिए नोट में यहाँ बताया गया है, यहाँ पे जो टोटल क्वेश्चन पेपर है वो टोटल क्वेश्चन पेपर कितना है, 201 क्वेश्चन पेपर को इसमें सॉल्व करके डाला गया है और सबको मिला के 22,190 क्वेश्चन ऑलरेडी आपको इसमें मिल जाएंगे। किस तरीके से मैं बताऊंगा यहाँ पे, यहाँ 22,190 क्वेश्चन ये एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी होता है। 22,190 क्वेश्चन तो आपको नहीं मिलेंगे लगभग, लेकिन ये 8,000 से लेके 8,500 तक का क्वेश्चन आपको इसमें मिलेगा।
क्योंकि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है questions of repetitive and similar nature has been included so that the technique of asking question can benefit the competitors. मैं इसका मतलब आपको समझाऊंगा आगे चल के। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक एनालिसिस करके आपको पाई चार्ट और बार चार्ट के थ्रू समझाया गया है कि कौन से सब्जेक्ट का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, किस जगह से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपका आता है, इससे आप पता कर पाओगे। देखिए यहाँ पे जैसे सॉइल का सबसे बड़ा ग्राफ ऊपर गया है 1813 क्वेश्चन, ठीक है। तो इससे आप अनुमान लगा सकते हो सॉइल का वेटेज कितना ज़्यादा है। और सॉइल का 1813 क्वेश्चन ऑलरेडी लगभग इसमें अगर इतना क्वेश्चन आप करके चले जाओगे तो मुझे नहीं लगता कि इससे बाहर कहीं और से आएगा। तो ये बुक बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अब देखिए स्टार्ट करते हैं बिल्डिंग मटेरियल से। तो इसका सॉल्यूशन जो दिया हुआ है ना वो भी एक स्पेशल है। कैसे स्पेशल है मैं बताता हूँ। यहाँ पे देखिए जैसे क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, the rocks having alumina और clay as their major constituents are known as, ये ऑप्शन है। अब जो भी आंसर है वो ऑप्शन तो बताया ही है, साथ में उसके बारे में और डिटेल में आंसर दिया हुआ है। ये नहीं है कि जस्ट आपको ऑप्शन बता देगा कि हाँ ये ऑप्शन राइट है, उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन है। जैसे यहाँ पे देखिए laterite is chemically classified as, दूसरी बुक में आपको लगभग मिलेगा कि एक सॉल्यूशन और एक लाइन का सॉल्यूशन दे दिया गया है, लेकिन नहीं, इसमें ऐसा नहीं है। इसमें क्या है कि आपको एक्सप्लेनेशन और बाकी सब का भी जो ऑप्शन है ना उसका भी दे दिया है, ताकि उससे रिलेटेड अगर क्वेश्चन आए तो आप उसका आंसर भी दे पाओ। तो ये एक स्पेशल हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो बाईस हजार वो क्वेश्चन डाला हुआ है ना वो किस तरीके से, जैसे देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन डाला हुआ है Smith's test is perform to determine. अब देखिए ये क्वेश्चन आया है आपका गुजरात पीएससी में भी, हरियाणा पीएससी में भी, जीपीएससी में भी, टीएनपीएससी में, यूकेपीएससी में। तो ये टोटल क्वेश्चन को इन लोगों ने काउंट किया है एक दो तीन चार पांच बार, ठीक है। पांच जगह नहीं डालने के बजाय यहाँ पे क्या किया, एक बार डाल के वो क्या किया है, इसको पांच बार का वेटेज दे दिया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से वो बाईस हजार आया है। लेकिन ऑलरेडी मैं अगर इसको कैलकुलेट किया तो लगभग ये आया है आपका आठ हजार से लेकर साढ़े आठ हजार के बीच में आ जाएगा। वो भी बहुत बड़ा क्वेश्चन स्टॉक है। इस तरीके से आपको ये पूरा सॉल्यूशन किया हुआ मिल जाएगा। अब हम लोग जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो यह टॉपिक वाइज है, जैसे ये बिल्डिंग स्टोन से आपको मिला था, अब मिलेगा आपको bricks, tiles and other clay products, मतलब टॉपिक वाइज कैटेगराइज किया गया है और बहुत अच्छे तरीके से बताया भी गया कि कौन सा कब कब आया हुआ है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो ये बुक बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही ज़बरदस्त है आप लोग के लिए। बिल्डिंग लाइम हो गया, इसी तरीके से देखिए यहाँ पे सीमेंट का डाला हुआ है। उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो देख लीजिए 111 से हमारा जियो टेक्निकल पेपर चालू हो रहा है। तो पेज नंबर 111 में हम लोग चले जाते हैं और देखते हैं वहाँ पे क्या चेंजेस है या सेम तरीके से ही दिया हुआ है। तो 111 में जैसे ही आप आइएगा तो ये देखिए ये आपका ख़त्म हो रहा है बिल्डिंग मटेरियल्स और यहाँ से जियो टेक्निकल आपका चालू हो जा रहा है। तो सेम उसी तरीके से water form transported soil is option दिया हुआ है, ये कब कब आया हुआ है वो सारा यहाँ पे डाला हुआ है, उसका एक्सप्लेनेशन भी यहाँ पे डाला हुआ है। देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन है वो मेरा राइट आंसर है एलुवियल, बट यहाँ पे एलुवियल तो बताया ही है, साथ में बाकी सबका भी बता दिया है आपको। तो इस तरीके से देखा जाए तो ये बुक बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है आप लोगों के लिए।
तो आउट ऑफ स्टॉक होने से पहले इसको बुक करते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाला हुआ है। और आप लोग का एक और भी सवाल आ रहा था कि सर कोई भी आई एस कोड के लिए क्या बुक है? आई एस कोड के लिए भी बुक है, जल्दी मैं उसका भी रिव्यू करने वाला हूँ कुछ ही दिनों में। और बुक खोलते आप लोग को दिखाऊंगा कि उस बुक में क्या दिया हुआ है क्या नहीं, ताकि आप लोग उस बुक को ले पाओ, ठीक है। तो अब मैं सोच रहा हूँ ना कि मार्केट में जो भी अच्छे अच्छे बुक आएंगे मैं वो बुक आप लोग को रिकमेंड करूँ। अगर आप लोग को लेना है तो आप ले सकते हो, अगर आपके पास ऑलरेडी है तो बहुत अच्छी बात है। जो लोग इस बुक को ले रहे हैं उन लोगों से आप उनका जो फीडबैक है वो लेके जान ही सकते हो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है ये। तो आज के लिए इतना ही है, नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ लेके आऊँगा आप लोग के लिए। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।